लगातार धमाकों के बीच हम इस वक्त पहुंचे हैं एक वॉर फ्रंट लाइन पे। इजरायली सेना का वॉर फ्रंट लाइन है। गाजा के अंदर भी इस तरह के टैंक घुस चुके हैं और गाजा की सीमा पर भी हम बॉर्डर पे हैं। और ये टैंक दुनिया का one of the best tank है और इसे मरकावा टैंक के नाम से जानते हैं। इजराइल का महत्वपूर्ण आर्मरी व्हीकल है ये और इस व्हीकल के जरिए दुश्मन के होश उड़ाए जाते हैं, दुश्मन के ठिकानों को उड़ाया जाता है। ये मेन गन पॉइंट है, जो गन पॉइंट आप देखते हैं जिससे गोला निकलता है, टैंक से जो गोला निकलता है वो उसका गन पॉइंट आपने देखा। और बहुत विशाल टैंक है ये, सीमा पर कभी भी गाजा में घुसने की इजाज़त इसे मिल सकती है। हम आपको ऊपर चढ़ के इसकी तमाम खूबियां बता रहे हैं। इसी तरह के टैंक गाजा के अंदर भी हमास के ठिकानों पर हमला कर रहे हैं। लगातार जो लोकेशन है ये देखिए, मेन गन पॉइंट हमने आपको बताया। News18 India आपको लगातार इस तरह की तस्वीरें, एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखा रहा है। दो मशीन गन होते हैं, चार लोग इस पे सवार हो सकते हैं, ड्राइवर, लोडर, कमांडर और गनर, चार लोग इस पे सवार हो सकते हैं। और यहाँ से नीचे ड्राइवर होते हैं इसके अंदर, अंदर हम आपको नहीं दिखा सकते कैरेक्टरिस्टिक्स। और ये मशीन गन की गोलियां हैं, बुलेट्स, दो लोग कभी भी इसको चला सकते हैं, इस तरह से बनाया जाता है। रोलिंग व्हील है, कैमरा पर्सन करम आपको दिखाएंगे। रोलिंग व्हील के जरिए ये मरकावा टैंक है। चारों तरफ से हम कहेंगे इस टैंक को चारों तरफ से कैमरा पर्सन करम दिखाएं। हम सीमा पर हैं और News18 India पहला चैनल है जो आपको मरकावा टैंक दिखा रहा है युद्ध के मैदान से। युद्ध के मैदान से हम आपको दिखा रहे हैं मरकावा टैंक की तस्वीरें। इसी तरह के टैंक गाजा के अंदर हैं और ये एक किबुज के बाहर टैंक है, वॉर फ्रंटलाइन है और बीच-बीच में इसका इस्तेमाल होता है। लेकिन अभी ये यहाँ खड़ा है। इस तरह से कई टैंक यहाँ मौजूद हैं और इसलिए यहाँ तैनात किया गया है कि जब भी इजाज़त होगी गाजा के अंदर ये टैंक चले जाएंगे, प्रवेश कर जाएंगे। और यहाँ अंदर में आपको बता दें लगातार यहाँ धमाके की आवाज़ भी आ रही है। मरकावा टैंक दुनिया का बेस्ट टैंक माना जाता है, दुनिया के 10 बेस्ट टैंकों में एक ये टैंक है, बेस्ट टैंक। और मरकावा से ही लगातार गाजा के अंदर हमास के इंफ्रास्ट्रक्चर को उड़ाया जा रहा है। News18 India लगातार आपको वो तस्वीरें दिखा रहा है जो आपने अब तक नहीं देखी, देखी होंगी। यहाँ अलग-अलग, अ, अलग-अलग इसके कैरेक्टरिस्टिक हैं, फीचर्स हैं, जिसके जरिए यहाँ से जो ड्राइवर होते हैं वो रास्ता देखते हैं, रोलिंग व्हील पे चलता है। और ये एक तरह का ग्रेनेड है, दोनों तरफ इस तरह के छः-छः ग्रेनेड की तरह एमुनिशन लगे होते हैं धुआं उड़ाने के लिए, धुआं फेंकने के लिए। ये फे-, 60 मीटर तक आगे धुआं छोड़ सकता है, जाकर गिर सकता है ग्रेनेड की तरह। और मरकावा टैंक को आपको हमने News18 India पे दिखाया और वो तस्वीरें आपको लेकर आए जो आपने पहली बार किसी भारतीय चैनल पे देखी हैं। इसी तरह के टैंक गाजा के अंदर है, गाजा की सीमा पे है। और लगातार धमाकों के बीच हम आपको उस टैंक का फीचर दिखा रहे हैं जो गाजा के अंदर हमास के तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर को बर्बाद करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। कैमरा पर्सन करम सिंह के साथ Neeraj Kumar, News18 India, Gaza border, Israel. सिर्फ टैंक ही नहीं तैयार है बल्कि आर्मर कैरियर व्हीकल भी तैयार है, जिसपे सोल्जर को बैठाकर बख्तरबंद गाड़ियां इस तरह से बॉर्डर पे या दुश्मन के क्षेत्र के अंदर ले जाती हैं। टैंक के अलावा इस तरह के व्हीकल भी तैयार हैं। इसमें दस लोग, 10 से 12 लोगों के बैठने की व्यवस्था होती है। अलग-अलग मॉडल के मुताबिक आपको गन दिख रहा होगा और ये जो हिस्सा दिख रहा है ये शीशे जैसा, ये बुलेट प्रूफ है। इससे सोल्जर जो अंदर बैठे होते हैं, जो इसको चला रहा होता है इस व्हीकल को, वो देखता है कि पोजीशन क्या है। अगर मान लीजिए गाजा के अंदर घुसना हो किसी शहर में, सोल्जर इसी तरह की गाड़ियों से घुसते हैं और इधर से घुसते हैं। कैमरा पर्सन करम से बताते हैं, करम आप दिखाइए, यहाँ से सोल्जर अंदर घुसते हैं, वो तमाम प्रोटेक्टेड जैकेट के साथ होते हैं, हेलमेट के साथ होते हैं और 10 से 12 लोग इसके अंदर बैठ सकते हैं। और यहाँ बड़ी तादाद में, बड़ी संख्या में इस तरह की गाड़ियाँ तैनात हैं। इससे जाने का फायदा ये होता है कि अगर दुश्मन उन पे आरपीजी भी छोड़े, फायरिंग करे तो सोल्जर को कुछ नहीं होगा, क्योंकि पूरा ये बख्तरबंद है और अपने मुताबिक, अपनी सुविधा के मुताबिक अंदर बैठे-बैठे फायरिंग की जा सकती है। बड़े-बड़े फायरिंग यहाँ से किए जा सकते हैं। तस्वीरें News18 India पे आप देख रहे हैं, एक नहीं कई, इधर देखिए, इधर भी लगी हुई हैं। गाजा सीमा यहाँ से महज 1 किलोमीटर की दूरी पर है और जैसे ही इजाजत मिलेगी इन्हें, यहाँ जो, यहाँ जो टुकड़ी तैनात है उन्हें जैसे ही इजाजत मिलेगी ये लोग अंदर प्रवेश कर जाएंगे। यहाँ हमें 3 दिखे हैं, दूसरी तरफ भी 2-3 तैनात है। तो इसी तरह की गाड़ियां लगातार तैनात है गाजा की सीमा के अंदर घुसने के लिए, क्योंकि उत्तरी गाजा में लगातार आईडीएफ का अभियान जारी है। लेकिन इस तरह की गाड़ियां इस लोकेशन पे News18 India पहुंचने वाला बॉर्डर के उस लोकेशन पे जहां से टैंक और आर्मरी व्हीकल लगातार तैयार हैं और बीच-बीच में हमला भी करें, इन टैंकों का बीच-बीच में इस्तेमाल भी होता है, ये तैयार भी हैं अंदर जाने के लिए। और News18 India पहला चैनल है जो युद्ध भूमि के अंदर से, जहां से टैंक से गोले छोड़े जा रहे हैं, जहां गाड़ियां भी तैयार हैं गाजा के अंदर जाने के लिए, आपको हम वहां से तस्वीरें लाकर बता रहे हैं कि कैसा युद्ध चल रहा है और किस तरह से तैयारी है। सैकड़ों हजारों की संख्या में टैंक और आर्मरी व्हीकल तैनात किए गए हैं बॉर्डर पे। गाजा के अंदर तो घुस चुके हैं, लेकिन बॉर्डर पे भी तैनात हैं, चाहे बैटल फील्ड टैंक की बात करें या फिर आर्मरी व्हीकल की बात करें, वो तैनात हैं सीमा पर और अपने जवानों को अंदर ले जाने के लिए ज़रूरत पड़ने पे। हालांकि गाजा सिटी हो या दूसरे शहरों, वहाँ लगभग कब्जा कर लिया है। गाजा सिटी के अंदर बड़ी लड़ाई चल रही है और इन बख्तरबंद गाड़ियों को जब भी आदेश मिलेगा इस पर 10 जवान सवार होके गाजा की सीमा के अंदर घुस जाएंगे। कैमरा पर्सन करम सिंह के साथ नीरज कुमार, News18 India, Gaza Israel border, Israel. News18 India एक वॉर लोकेशन पे है जहां इजरायली फोर्सेस का बैटल लोकेशन है। गाजा बॉर्डर पे मेन बैटल टैंक के सामने है, मरकावा टैंक के नाम से जाना जाता है, दुनिया के बेस्ट टैंकों में इसे जाना जाता है। यहाँ 6 से 7 टैंक इसी तरह के तैनात किए गए हैं और दुनिया के 10 बेस्ट टैंक को अगर शामिल किया जाए तो उसमें एक मरकावा का नाम आता है। चाहे अमेरिका के टैंकों से तुलना करें, रूस के टैंकों से तुलना करें, उसमें इसका नाम है। तो इसी तरह के टैंक गाजा के अंदर भी लगातार प्रवेश करके हमला कर रहे हैं हमास के इंफ्रास्ट्रक्चर पे। मेन गन पॉइंट देख रहे हैं आप, इसी से गोला छोड़ा जाता है टारगेट पे और बहुत खूबियां हैं इसकी। लेकिन इस वक्त आप देख रहे हैं युद्ध के मैदान में जहां हम लोग मौजूद हैं वहां किसी भी चैनल को इस तरह से कवर करने की इजाज़त नहीं मिले, लेकिन हम आपको मरकावा टैंक के उस लोकेशन को दिखा रहे हैं जहां से हम बता रहे हैं कि कभी भी ये टैंक गाजा के अंदर ज़रूरत पड़ने पे घुस सकते हैं। इसमें एक बार में 4 लोग सवार होते हैं, गनर, लोडर, कमांडर और ड्राइवर। 2 मशीन गन होता है फ्रंट में और उससे निशाना साधा जाता है। लेकिन मुख्य इसका काम होता है कि बड़े लोकेशन को 5 किलोमीटर रेंज तक ये हमला कर सकता है। और हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए इस लंबी कतार में इस तरह से टैंक तैयार हैं। करीब इस तरह के टैंक 700 की संख्या में इजराइल के पास हैं। मरकावा का जो मॉडल है उसकी संख्या इजराइल के पास 700 के करीब है। मरकावा के दूसरे मॉडल भी हैं, वो भी बड़ी संख्या में इजराइल के पास है। इधर से कैमरा पर्सन आपको दिखाएंगे करम, इस टैंक की खूबियां देखिए, ये चलता है, रोलिंग व्हील पे चलता है और किसी भी इलाके में पहुंच सकता है। बख्तरबंद पूरा होता है, अगर इस पे आप बम मारे, मिसाइल मारे, असर नहीं होगा। और इस तरह से चलता है तो खूब आवाज़ होती है, मिट्टी उड़ाता हुआ, धुआं उड़ाता हुआ ये आगे बढ़ता है दुश्मन के क्षेत्र में। और गाजा में इस तरह के सैकड़ों टैंक उसके बॉर्डर और गाजा के सीमा के अंदर मौजूद हैं और वो लगातार युद्ध क्षेत्र में अपना काम करें। न सिर्फ इधर, कैमरा पर्सन करम आपको दूसरी तरफ भी दिखाएंगे, हर तरफ इस तरह के टैंक है। और आप मूवमेंट, मिट्टी, यहाँ ज़मीन की मिट्टी से आपको पता चल रहा होगा कि लगातार यहाँ एक्सरसाइज हो रहा है। ये मिट्टी देख रहे हैं, लगातार रोलिंग व्हील पे चलने वाले टैंक अपना एक्सरसाइज करते हैं। और ये, और ये इस तरह से कोशिश की जाती है कि जब भी आदेश मिले वो चले जाएं गाजा की सीमा के अंदर। और ये मरकावा टैंक के बारे में हमने बताया, जहां युद्ध क्षेत्र में हम मौजूद हैं और News18 India आपको एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखा रहा है। वॉर जोन से हम लगातार रिपोर्टिंग कर रहे हैं और वहां तक हम पहुंच गए जहां जाने की इजाज़त या इस तरह के टैंक को दिखाने की इजाज़त बहुत कम गाजा बॉर्डर पर मिलती है। कैमरा पर्सन करम सिंह के साथ Neeraj Kumar, News18 India, Gaza border, Israel.